नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number 1 news channel clean news MP। चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। कर्मचारियों को जल्द मिलेगी गुड न्यूज, डीए हाइक पर आया बड़ा अपडेट, जाने कितनी बढ़ेगी सैलरी। केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए एक बार फिर से सैलरी बढ़ने वाली है। खबर आ रही है कि जुलाई में फिर कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़ने वाला है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार all India consumer price index के अप्रैल के आंकड़ों के आधार पर संभावना जताई जा रही है कि जुलाई में 5% तक डीए बढ़ सकता है। वर्तमान में केंद्रीय कर्मचारियों को 34% डीए मिल रहा है। अगर इसमें 4 या 5% तक वृद्धि होती है तो ये 34 से बढ़कर 38 या 39% हो जाएगा। असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2017 पर नई अपडेट, संशोधित पुनरीक्षित चयन सूची जारी। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर है। आयोग इंदौर द्वारा मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के आदेश के बाद असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2017 की भूगोल और संस्कृत संशोधित पुनरीक्षित चयन सूची को जारी कर दिया गया है। उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर इसे चेक कर सकते हैं। दरअसल मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के फैसले के परिपालन में आयोग के द्वारा सहायक प्राध्यापक परीक्षा 2017 की संशोधित चयन सूची जारी की गई। बिना हेलमेट गाड़ी चलाने पर अब 400 रुपये लगेगा जुर्माना। मध्य प्रदेश में बिना हेलमेट गाड़ी चलाने पर अब 250 की जगह 400 रुपये जुर्माना शमन शुल्क लगेगा। बिना परमिट के वाहन चलाने पर 10,000 रुपये का जुर्माना देना पड़ेगा। वाहन में लदा हुआ भार तय सीमा से अधिक पीछे या ऊंचाई या साइड से बाहर निकला होने पर हल्के यान पर 1000, मध्यम यान पर 5, भारी यान पर 10,000 और ट्रैक्टर ट्रॉली होने पर 2000 रुपये का जुर्माना वसूला जाएगा। इन स्कूल्स में अतिथि शिक्षकों की भर्ती 10 जून से रजिस्ट्रेशन शुरू। मध्य प्रदेश में सरकारी स्कूल्स को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसमें अब प्राइवेट स्कूल की तर्ज पर सरकारी स्कूल्स में नए पेरेंट्स टीचर मीटिंग PTM होगी। साथ ही स्कूल से बच्चों को घर जाने के लिए बस सुविधा फ्री में दी जाएगी। दरअसल एमपी में 13 जून से एमपी बोर्ड से सीएम राइज स्कूल खुलने जा रहे हैं, जिसे लेकर तैयारियां पूरी की जा चुकी हैं। आपको बता दें कि 13 जून से स्कूल्स में एडमिशन शुरू होना है, जिसमें एडमिशन लॉटरी सिस्टम के आधार पर दिया जाएगा। पंचायत चुनाव के उम्मीदवारों के आवेदनों की जांच आज 10 जून तक वापस ले सकेंगे ना। जिले में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत जिला पंचायत व जनपद पंचायत सदस्य, सरपंच और पंच पदों के लिए आवेदन आ चुके हैं। अब मंगलवार को सभी आवेदनों की जांच होकर वैध और सही आवेदनों की सूची जारी की जाएगी। साथ ही चुनाव से हटने के लिए जो उम्मीदवार अपना नाम वापस लेना चाहेंगे वे 10 जून तक नाम वापस ले सकते हैं। बहरहाल जानकारी मिल रही है कि जिले की कुछ ग्राम पंचायतों में पंच के पदों पर कोई आवेदन नहीं आया, ये पद खाली रह गए। गाड़ियों के लिए वीआईपी नंबर लेने का आज आखिरी दिन। परिवहन विभाग के द्वारा वीआईपी नंबरों की बेचने के लिए आयोजित नीलामी आज आखिरी दिन है। आज रात 11:45 बजे तक बोली लगाकर अपना पसंदीदा नंबर ले सकते हैं। अब तक 32 नंबरों पर बोली लगी है। इस बार एक्टिवा के कुछ नंबरों पर बोली लगी, जबकि कार के नंबर 4000 के लिए 2 दावेदार बोली लगा रहे हैं। ज्यादा बोली लगाने वाले को विजयी घोषित किया जाएगा। परिवहन विभाग के द्वारा बीते 4 सालों से वीआईपी नंबर बेचने के लिए इस ऑनलाइन नीलामी का सहारा लिया जाता है।
रेलवे बोर्ड ने बढ़ाई टिकट बुकिंग की सीमा। Indian Railway Catering and Tourism Corporation की एक यूजर आईडी पर टिकट बुकिंग की संख्या को रेलवे बोर्ड ने बढ़ाया है। अब जिन यूजर्स का आधार नंबर आईडी से लिंक नहीं, वे महीने में 6 के बजाय 12 टिकट बुक कर सकते हैं। वहीं जिनके आधार नंबर IRCTC के आईडी से लिंक है, वे 12 के बजाय 24 टिकट बुक कर सकेंगे। इस फैसले से अमूमन यात्रा करने वाले रेल यात्रियों को सहूलियत मिलेगी। एमपी कॉलेज छात्रों के लिए बड़ी खबर, जल्दी अंग्रेजी हिंदी में उपलब्ध होगा ई कंटेंट। मध्य प्रदेश के कॉलेज छात्रों के लिए बड़ी खबर है। कॉलेज छात्रों को जल्द ही हिंदी और अंग्रेजी माध्यम से ई कंटेंट उपलब्ध करवाया जाएगा। इसके लिए 1000 से ज्यादा प्राध्यापकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। छात्र ऑनलाइन अलग और अतिरिक्त कोर्स का अध्ययन भी कर सकते हैं। आयुक्त उच्च शिक्षा दीपक सिंह ने ई कंटेंट निर्माण के लिए तृतीय चरण के ऑनलाइन प्रशिक्षण को संबोधित करते हुए कहा कि प्रदेश के प्राध्यापकों के द्वारा विद्यार्थियों को हिंदी और अंग्रेजी माध्यम से ई कंटेंट उपलब्ध कराने के लिए उच्च शिक्षा विभाग लगातार प्रयास कर रहा है। 1 रुपए की स्ट्रिप बता देगी आप असली तेल खा रहे हैं या नकली। भारतीय विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान लखनऊ ने एक ऐसी स्ट्रिप तैयार की है जो मिनटों में सरसों के तेल में मिलावट को बता देती है, जिसकी सहायता से बाजार में बिकने वाला सरसों का तेल असली है या नकली, इसकी पहचान बहुत आसानी से की जा सकेगी। आपको बता दें कि मात्र 1 रुपए से भी कम लागत में तैयार की गई इस स्ट्रिप को क्रोमोजेनिक टेस्ट स्ट्रिप नाम दिया गया है, जो इस नाम से मार्केट में उपलब्ध है। इससे तेल की शुद्धता की जांच करने के लिए स्ट्रिप पर सरसों के तेल की एक बूंद डालनी होगी। इसके बाद अगर स्ट्रिप का रंग बदल जाता है तो समझिए कि सरसों का तेल नकली है और इसमें मिलावट की गई है। सूरज की तपती गर्मी ने किया बेहाल, जाने कब तक मिलेगी राहत। सूरज की तपती गर्मी से परेशान हो लोग अब मानसून के आने की राह देख रहे हैं। अत्यधिक गर्मी ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया। अगले 24 घंटों में भी मौसम शुष्क रहने की संभावना है। वहीं ग्वालियर, चंबल संभाग और राजगढ़, रायसेन, रीवा, सतना, सीधी, बालाघाट और उमरिया जिलों में लू चलने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक पीके साहा ने बताया कि अरब सागर में पिछले एक सप्ताह से मानसून शिथिल बना हुआ है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए clean news MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।